कैथल से कांग्रेस के उमीदवर रंदीब सुर्जेवाला ने गुरुवार को SDM दफ्तर में अपने नमांकन पत्र दाखिल किये नमांकन पत्र दाखिल करने के बाद रंदीब सुर्जेवाला ने खटर सरकार पर निशाना लगाया आए सुनते हैं कॉंग्रेस पार्टी पूरे प्रदेश में एंटी इंकम्मेंसी का सामना कर रही थी 2019 में पाला बदल गया है हर्याना की जनता ने बड़े प्यार से खटर साहब की सरकार को हर्याना में बनाया पर पता चला कि वो एक केवल जूट और धोखा है और इसलिए जनता ने एमन बना लिया है कि इस सरकार को हर्याना पार करने वाले है हर चीज अब पचेतर पार है प्याज पचेतर पार तमाटर की लाली भी अब दीरे दीरे पचेतर पार हो रही है पेट्रोल पचेतर पार व्यपारी के लिए डॉलर भी लगबग पचेतर पार दाल पचेतर पार इसी प्रकार से चलता रहा तो इनको बहुत जल्द 21 तारीक को हरियाना पार हरियाना की जनता करवा देगी क्या ये इस बात का सबूत नहीं कि उनको खुद पर आतम विश्वास नहीं क्या ये इस बात का सबूत नहीं कि उन्हें आप बारी लोगों का समर्तन जुटाना पड़ रहा है क्योंकि ना स्थानिय नेता ने स्थानिय मुद्य उनके साथ है आप कैथल सही देख लीजिए कभी आदरनीय रवी भूशन गर्ग जी को टिकेट फिरूं की टिकेट काटकर आदरनीय राव सुरिंदर सिंगी को फिरूं की टिकेट काटकर भाई लीला राम जी को ये ये पार्टी है या आए दिन बदलती हुई वसियत जो हर रोज अपना नेता और अपना चेहरा बदल लेते हैं वो कैथल का विकास क्या भला कर ठाक पर कर पाएंगे जीत का निर्णे कैथल और हर्याना की जनता करेगी वो लोग एहंकारी हैं जो जनता की वोट से पहले ही जीत का दम और एहंकार करते हैं मैंने हमेशा तीन बार दो बार यहां से मैंने और एक बार पिताजी ने चुनाव जीता हर बार मैंने ये कहा बिनमर्ता से हम कैथल की जंता के आगे शीश जुगाते हैं और ये कहते हैं केवल तरक्की को चुनिए इसलिए रंडीप को चुनिए काम बोलता है और काम को तोलिए देखिए 2000-2005 कौन सा गुंडाराज इस शहर में था और देखिए 2005 के बाद उस गुंडाराज का खात्मा किस ने किया 2000-2005 के बीच किस प्रकार से ये एक संकीरन सडक का शहर था और 2005-2014 के बीच आपके इस भाई और साथी ने पूरा शहर और जिले का नक्षा बदला अगर रंदीप ने कोई काम किया है अगर रंदीप विकास और तरक्की का परिचायक बन गया है तो मैं बड़ी विनमर्ता से हाथ जोड़ कर अगर रंदीप इस शहर की शांती की निशानी है अगर रंदीप से गुंडे भै खाते हैं तो फिर रंदीप अब बड़ी विनमरता से हाथ जोड़ कर कैथल की जनता का आशिरवाद और हर्याना की जनता का कॉंग्रिस के लिए आशिरवाद मांगता है। कहे गए सब कामों पर अब रोद लगाया है। भाई उदे सिंग का किला वहीं पड़ा है। पारकिंग जो गीता भवन मंदिर के साथ बननी थी वो वहीं पड़ी है। संस्कृत विशव विद्याल्य का नामों निशान भी कहीं बचा नहीं क्योंकि कोई पथर लगा ही नहीं। जो सडके खोदी गई वो आईटी आई से जींद रोड हो वो चंदाना रोड से अनाज बंडी हो वो आज भी वहीं की वहीं पड़ी है। चारों तरफ यहां तक की फ्यूज हुए बल्ब और सडकों मर हुए खड़े आज तक खटर सरकार नहीं बदलबा पाई है। और यह कहानी बदाली की केवल कैथल की नहीं। आज नल के अंदर पानी नहीं। सीवरेज नहीं। अगर कुछ है खटर साब ने कुछ दिया है तो भारी भरकम विजली के बिल और बड़े बड़े मोटे चालान। किसान को फसल का नहीं दाम दिया, नहीं गरीब को मजदूरी दी, मंदी और तालाबंदी व्यपार और दुकानदार के लिए खटर सरकार की पहचान बन गए हैं। इस मंदी और तालाबंदी वाली सरकार पर तालाबंदी हर्याना की जनताब लगाएगी। कैथल का निया यूद शुरू हो चुका है वो ताक्ते जो कैथल की संस्कृती पर एक प्रशन विराम लगाना चाहती है कैथल की शान्ती को दुबारा से गुंडा यूग में बदलना चाहती है कैथल के विकास पर जो भाजपाई अवरोध पाँच वरश में लगा है कैथल के यूवा जो आज रोजी रोटी की तलाश में दरदर की ठोकरे खाते हैं कैथल का दलित और किसान जो एक नई आकांशा के लिए ततपर और तयार है एक संपूरण बदलाव और परिवर्तन की लहर नाकेवल कैथल प्रंतु पूरे हरियाना में बह रही है लोग जोर जोर से कह रहे हैं कि भारतिये जनता पार्टी भाजपा एक धोका है और धक्का मारो मोका है पचेतर पार का नारा देने वाली पार्टी को हरियाना पार करवाने के लिए हरियाना और कैथल की जनता ततपर और तयार है बदलाव की बैयार है और आप ये पाएंगे कि जो लोग एहम और पहम के शिकार है समेत आदर्णिय मुख्यमंत्री श्री मनहोरलाल खटर के उनके एहंकार की प्रकाष्टा जिसकी कोई सीमा बची नहीं भाजपा के उस एहंकार को भाजपा की उंदमनकारी नीतियों को एक निरनायक तोर से 21 तारीख को हरियाना और कैथल की जनता एक कठोर जबाब देगी और एक निरनायक जबाब देगी और हरियाना में पूरे हरियाना के अंदर कॉंग्रिस का विजय पर्चम समेत कैथल के एक बार फिर लहर आएगा